Hello everyone, welcome to Simplicrack. इस वीडियो में हम बात करेंगे CGL 2023 के Final Result के बारे में और इस रिजल्ट से CGL 24 के लिए आप क्या सीख सकते हैं, हम थोड़ा उसको भी देखेंगे। तो सबसे पहले आप में से जिन भी लोगों का CGL 2023 में फाइनल सिलेक्शन हो गया है उनको मेरी तरफ से मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, और ये एक बहुत ही न्यू जर्नी रहेगी आपके लिए। So all the very best for that. और ज्वाइनिंग से पहले का ये जो टाइम है वो आप सब लोग जम के एंजॉय करो, ये टाइम फिर से नहीं आएगा। जब आप ज्वाइन कर लोगे तो आपको अर्नड लीव, कैजुअल लीव, कहीं भी कुछ भी करने के लिए आपको लीव की परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ये जो टाइम है वो बहुत ही अच्छा टाइम है, do enjoy that. अब यहाँ पे आप CGL 2023 के लिए फाइनल Cut-off देख सकते हैं अलग-अलग कैटेगरी के लिए। तो 302 मार्क्स पे मिनिमम 302 मार्क्स पे एक पोस्ट मिल गई है यूआर कैटेगरी में, और 4600 ग्रेड पे के लिए 310 मार्क्स चाहिए थे। बाकी कैटेगरी के लिए भी आप यहाँ देख सकते हैं। तो सबसे पहली लर्निंग तो यही है CGL 2024 वालों के लिए कि ये जो आप मार्क्स देख रहे हो ना, यही आपका एक्चुअल Cut-off है। ये सिंगल शिफ्ट में पेपर कराया गया था, इसमें कोई भी नॉर्मलाइजेशन नहीं हुआ था। यही जो मार्क्स थे उसी के बेसिस पे सिलेक्शन हुआ है। होता क्या है, जब आप तैयारी शुरू करते हो तो आपको लगता है अगर 390 मार्क्स का पेपर है, मेंस का पेपर मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, अगर 390 मार्क्स का पेपर है तो आपको 360 या 350 ऐसे स्कोर करना पड़ेगा, बट ये रियलिटी नहीं है, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे Cut-off क्या गई है और इसके अकॉर्डिंग आपको प्लान करना चाहिए, ठीक है। मे बी आपको थोड़ा हायर मार्क्स को टारगेट करना चाहिए, बट ये जो 360 350 का भी टारगेट है ना, वो भी थोड़ा अनरियलिस्टिक टारगेट होता है और कई बार बच्चे प्रेशर में आके एग्जाम खराब कर देते हैं, ठीक। तो ये बात आपको क्लियरली समझ में आनी चाहिए। अब बात करते हैं जो CGL 23 के रिजल्ट्स में जो डिस्क्रिपेंसी आई है उसके बारे में। तो आप में से काफ़ी सारे लोगों ने मैसेज किया कि उनके जो मार्क्स हैं वो Cut-off से काफ़ी ज़्यादा हैं, बट फिर भी उनका नाम लिस्ट में नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता देता हूँ। तो सबसे पहले ये जो डबल ए ओ की वैकेंसी विड्रॉ करी एसएससी ने, इसका इफेक्ट पड़ा है आपके Final Result पे। और मुझे लगता है ये जो 300 टू 320 मार्क्स के रेंज वाले स्टूडेंट्स हैं ना, ये सबसे ज़्यादा इफेक्टेड हैं, ठीक है। और बहुत लोग इसको टाइपिंग की वजह से बोल रहे हैं, कंप्यूटर की वजह से बोल रहे हैं, बट मुझे नहीं लगता ये टाइपिंग या कंप्यूटर की वजह से है। ऑब्वियसली ये रॉन्ग क्वेश्चंस जो हुए थे आपके, उसकी वजह से ये मेजर चेंज आया है, ठीक है। और मुझे ऐसा भी नहीं लगता है कि एसएससी ने कोई गलती की है, ठीक है। आ, मुझे अनलाइकली लगता है, ठीक है, अनलाइकली लगता है कि आपका रिजल्ट रिवाइज होगा, कम पॉसिबिलिटी लगती है इस बात की, ठीक है, हो सकता है, बट अभी के लिए मुझे जो फील हो रहा है मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। तो जो मेजर रीज़न है वो रॉन्ग क्वेश्चन का है। और आप ये देखो, रॉन्ग क्वेश्चन से भी आप समझो कि अगर आपके 3 से 4 क्वेश्चन रॉन्ग क्वेश्चन वाले उसमें कैटेगरी में आ जाते हैं तो आपका ईजिली 10 टू 15 मार्क्स का जो है डिफरेंस आ जाता है। तो रॉन्ग क्वेश्चन एक मेजर रीज़न है इस जो डिस्क्रिपेंसी का जो आपके रिजल्ट में आई है। और दूसरा जो मेजर रीजन है वो है रिप्रेजेंटेशन का। तो देखो इस बार ना नॉर्मलाइजेशन नहीं था, तो जो मार्क्स वेरी हुए बच्चों के वो क्लियर कट आपके सिर्फ और सिर्फ रॉन्ग क्वेश्चन और इन सब की वजह से हो सकते हैं। जो पहले नॉर्मलाइजेशन होता था तो कई बार ये चीज़ें उतना खुल के सामने नहीं आ पाती थी। अब मैं आपको रिप्रेजेंटेशन का समझाता हूँ। मान लो एक क्वेश्चन है और उसके दो क्लोज ऑप्शंस हैं, ए और बी।
और अगर मैं एक ऐसा कैंडिडेट हूँ जिसने ए टिक किया है, ठीक है, और ए एसएससी ने अपनी आंसर की में भी बताया है, तो मैं खुश हो जाऊंगा, मेरा ऑप्शन करेक्ट हो गया। लेकिन कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसने बी को टिक किया है, तो बी क्या करेगा, इस पे वो रिप्रेजेंटेशन डाल देगा इस क्वेश्चन पे। और जब आपका फाइनल आंसर की आएगी आप तब देखना, तो ये जो फाइनल आंसर की में क्या होगा, ये एसएससी ने क्या करा होगा, ए को चेंज करके बी कर दिया होगा, क्योंकि इस बी पे ना मैक्सिमम रिप्रेजेंटेशन गए होंगे, और ए क्योंकि पहले से बाकी बच्चों ने करेक्ट कर रखा था तो उन्होंने कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं डाला, तो एसएससी को क्या लगा कि बी ऑप्शन पे बहुत ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन आ रहे हैं, मतलब बी ऑप्शन करेक्ट है, लेकिन होता ए भी करेक्ट है। तो इसकी वजह से, रिप्रेजेंटेशन की वजह से काफ़ी ज़्यादा स्कोर में वेरिएशन आता है, ठीक है। और यही मुझे लगता है मेजर रीज़न है, और इसीलिए मुझे लगता है कि जो आपका रिवाइज रिजल्ट आने की पॉसिबिलिटी है ऑनेस्टली वो मुझे कम लगती है, ठीक है। अब बाद में अगर कोई एसएससी की गलती निकल के आती है तो वो जब आपका फाइनल स्कोर कार्ड आएगा तब हमें पता चली जाएगा, ठीक है। अब जिनका भी CGL 2024 का एग्जाम है, आपके लिए यहाँ पे दो लर्निंग्स हैं। सबसे पहली लर्निंग तो ये है कि जो कंपटीशन है सीजीएल में वो बहुत ही ब्रूटल है। तो आप में से जो लोग भी तैयारी करने आ रहे हैं, please make up your mind कि आप अभी से बहुत ही ढंग से पढ़ाई करोगे, ठीक है। लाइटली लेके अगर आप सोचते हो कि आप सीजीएल जैसा एग्जाम क्लियर कर लोगे तो वो पॉसिबल नहीं है। तो कंपटीशन ब्रूटल है, और अगर आपने सोचा है कि आपको प्रिपरेशन करनी है तो आपको इसमें अपना 100% देना पड़ेगा, ठीक है। और जो दूसरी लर्निंग है आपके लिए वो ये है कि 100% जब आप प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है, अपना 100% एफर्ट डाल रहे हो, उसके बाद भी इसमें जो सिलेक्शन है वो लक बेस्ड है, ठीक है। आपको ये बात माननी पड़ेगी, नो मैटर कोई भी कुछ भी बोले, कोई भी टॉपर बोले कि मैंने 100% अपनी मेहनत से निकाला है, बट वो सच नहीं है। एक लक फैक्टर है जो इन्वॉल्व होता है गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन के लिए, तो वो आपको मानना पड़ेगा। और अभी से देखो CGL 2024 आपका सितंबर अक्टूबर में होना है, ठीक है, प्रीलिम्स, तो अभी से आपके पास ईजिली 9 से 10 महीने का टाइम है। इन 9 से 10 महीनों को अगर आप ठीक से प्लान करोगे और अपनी प्रिपरेशन प्लान करोगे बेसिकली, तो आप और भी अदर एग्जाम्स दे पाओगे। एक एग्जाम के भरोसे कंप्लीटली बैठना ठीक नहीं है। अगर आप अपनी प्रिपरेशन ढंग से प्लान करो तो आप ये सोच सकते हो कि आप पहले अपना सीजीएल का सिलेबस खत्म कर लो, उसके बाद आप सीजीएल के साथ साथ जो बैंकिंग या अदर जो एग्जाम्स हैं आप उनकी भी तैयारी कर सकते हो। आपके पास अभी इनफ टाइम है, ठीक है। तो ये मेरी एडवाइस रहेगी आप सबके लिए। CGL 2024 के लिए अलग-अलग वीडियो इस चैनल पे आती रहेंगी। अगर आपको इस चैनल कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.